नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Healthy Product Review चैनल पर स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं beard oils के बारे में और आपको पूरी सच्चाई जानने को मिलेगी कि यह जो प्रोडक्ट है वो मार्केट में इतना बिकता क्यों है, यह फायदे क्या करता है, नुकसान इसके क्या है और सही यूजेज इसके क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमने इससे पहले कई beard oils का रिव्यू किया है और लगभग सभी beard oils मेरे पर्सनली यूज किए हुए हैं। तो बेसिकली beard oil का यूज दाढ़ी के लिए वही है जो कि हेयर ऑयल का सिर के बालों के लिए होता है। हम बालों में ऑयलिंग क्यों करते हैं? ताकि बाल रूखे सूखे न लगे, उनकी केयर हो, उनमें कालापन आए और चमक बरकरार रहे। तो beard oil भी वैसा ही प्रोडक्ट है जो कि दाढ़ी को मॉइस्चर देने, चमक देने, कालापन दूर करने और केयर के लिए बना होता है। मार्केट में सबसे ज़्यादा beard oil जिस वजह से बिकते हैं वह है नई दाढ़ी आएगी। तो उस मामले में आपको मैं सटीक जवाब देना चाहूँगा, जिस तरीके से हेयर ऑयल को नए बाल लाना है वो पॉसिबल नहीं होता, उसी तरीके से beard oil के लिए नई दाढ़ी लाना भी पॉसिबल नहीं है। दाढ़ी के नए बाल है वो नहीं आते। अब सीधा गालों पर जो साफ गाल रहते हैं, दाढ़ी वगैरह नहीं है, उनके ऊपर भी लोग beard oil को यूज करते हैं इस वजह से कि दाढ़ी उनके नहीं आएगी। तो गंजे सिर पर जिस तरीके से तेल नहीं लगा सकते, वैसे ही साफ चीक्स पर, साफ गालों पर बिना दाढ़ी के हम तेल है वो beard oil नहीं लगा सकते। नई दाढ़ी की चाहत और भ्रम में महंगे महंगे पाँच सौ, छह सौ, सात सौ रुपये तक के beard oils लोग यूज करते हैं, जो कि वेस्ट ऑफ मनी होता है। सो माइंड इट प्लीज। अब beard oils के सही यूजेज और कौन लगा सकता है इसकी बात करते हैं। तो हु कैन यूज की बात करें तो जिसके दाढ़ी है और थोड़ा लंबी है, इतना नहीं कि क्लीन शेव के दो तीन दिन बाद में हो, उतनी छोटी नहीं होनी चाहिए, थोड़ी सी लंबी बियर्ड है उसके ऊपर ही आपको beard oil लगाना है। हफ्ते में तीन बार या फिर डेली भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नाइट टाइम सबसे बढ़िया रहता है। अगर मैं बात करूं दिन को दाढ़ी के ऊपर beard oil लगाने की, तो डस्ट, पॉल्यूशन, बैक्टीरिया अट्रैक्ट करेगा ये सब beard oil, और इसके कारण एक्ने पिंपल्स की समस्या बढ़ जाती है। कुछ लोग ये शिकायत करते हैं कि एक्ने पिंपल्स बहुत ज़्यादा हो रही है beard oil के बारे में, beard oil के बाद में। तो आप दिन को जब लगाते हैं तब डस्ट पॉल्यूशन आएगा और इसके बाद में पिंपल्स होना तो ऑब्वियस सी चीज़ रहती है। अब मैं बात करूंगा beard oil के सही यूजेज की। पहला यूजेज इसका रहता है नॉरिशमेंट का। रूखी सूखी दाढ़ी है तो उसको नॉरिश करने के लिए काम करता है। बाल जिनके हार्ड है उनको सॉफ्ट बनाने का काम beard oil करता है। नॉरिशमेंट और मॉइस्चराइजेशन देना इसका सबसे बड़ा काम रहता है। दूसरा beard oil का काम रहता है, अगर आपके पतले बाल हैं, भूरे बाल है, कमजोर बाल है तो उसको स्ट्रॉन्गर करने, कालापन देने, भूरे बालों को काला करने, पतले बालों को मोटा करने और कमजोर बालों को स्ट्रॉन्ग करने के लिए beard oil काम करेगा। तीसरा इसका फायदा रहता है दाढ़ी को कालापन देने और साइन देने के लिए beard oil काम करेगा। चौथा इसका यूजेज रहता है कि जिनके बाल है वो दाढ़ी के थोड़े लंबे होने के बाद में मुड़ने लगते हैं तो beard oil लगाकर उसके ऊपर वो कॉम कर सकते हैं, कंघी कर सकते हैं, जिससे कि बाल है वो मुड़ना बंद हो जाएंगे, मुड़ना कम हो जाएंगे। जिनके पेची बियर्ड है उसके ऊपर भी आप दाढ़ी के ऊपर beard oil को लगा सकते हैं, लेकिन फिफ्टी परसेंट तक ही इसका काम है वो देखने को मिलता है। अगर बाल छोटा है, रोम छिद्र है तो ही काम करेगा पेची बियर्ड के ऊपर, अदरवाइज नया बाल जैसा कि मैंने पहले बताया नहीं आएगा और काम नहीं करेगा। How to use की बात करें तो परफेक्टली अगर आपको beard oil को इस्तेमाल करना है तो चार से पाँच ड्रॉप beard oil की लेनी है, उसको हथेलियों के बीच में अच्छी तरीके से रब करना है, रब करके अपने बियर्ड के ऊपर अप्लाई करें फिंगर टिप्स की मदद से। अच्छी तरीके से आपको बियर्ड को अप्लाई करना है, मसाज करनी है, उसके बाद में छोड़ देना है। रात को ही लगाना है, दिन को आप लगाकर बाहर न जाएं, रात को लगाकर सोए और सुबह आपकी बियर्ड को पानी से या फिर बियर्ड वॉश से या फिर साबुन से किसी भी तरीके से आप वॉश कर सकते हैं। तो दोस्तों यह था beard oil की सच्चाई, beard oil के सही यूजेज, किस तरीके से आप beard oil को इस्तेमाल कर सकते हैं और क्या-क्या भ्रम लोगों ने पाल रखे हैं, इसके बारे में सही जानकारी आपको कुछ अच्छे beard oil खरीदने हैं तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक्स दे रहा हूं, जहां से आप उनको परचेज कर सकते हैं। Thanks for watching. आप हमारे Instagram से जुड़ सकते हैं, वहां पर नई जानकारी और डायरेक्ट चैट भी कर सकते हैं। Thanks for watching.